सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आज के वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक अपॉर्चुनिटी के बारे में। एक नया कंपनी है जिसमें मुझे उसके फंडामेंटल्स काफ़ी अच्छे लग रहे हैं एंड एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मुझे नज़र आ रही है, तो उसके बारे में कुछ बातचीत करने वाले हैं। मैं वीडियो स्टार्ट करने के पहले दो तीन चीज़ें काफ़ी क्लियर कर दूँ। पहली चीज़ कि ये बिल्कुल भी किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन वीडियो नहीं है, प्योरली ये वीडियो जो है वो एजुकेशनल पर्पज़ के ऊपर होने वाला है। दूसरी बात कि आप वीडियो को लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो, चैनल को बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे सेट कर सकते हो, ताकि आपको आगे के जो भी अपडेट्स होंगे किसी भी स्टॉक से रिलेटेड या कोई भी अपॉर्चुनिटी होगा वो आपको जो है आ, मिल जाएगा जैसे मैं वीडियो अपलोड करूंगा। तो स्टार्ट करते हैं। स्टॉक का नाम है DCX Systems. अगर बात करें इसके मार्केट कैप के बारे में तो आप देख सकते हो twenty six thousand eight hundred six hundred eighty nine crore का मार्केट कैप है, मतलब अराउंड पच्चीस सौ करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। एक स्मॉल कैप कंपनी है, रिस्क ऑब्वियसली काफ़ी ज़्यादा है, अगर स्मॉल कैप है तो उसमें रिस्क काफ़ी ज़्यादा होता है और इसके साथ आपको रिवॉर्ड्स भी स्मॉल कैप में ज़्यादा मिलते हैं, बट आप इस रिस्क फैक्टर को बिल्कुल भी मत भूलना। आगे बढ़ते हैं। अगर बात करें स्टॉक पी के बारे में तो 30.3 के आसपास का पी रेशियो है स्टॉक पी के बारे में अगर बात करें तो। और अगर आप इंडस्ट्री पी देखोगे इसी का तो इसका इंडस्ट्री पी अराउंड 68 के आसपास है। और अगर आप इंडस्ट्री पी से कंपेयर करो, अगर आप इंडिविजुअली भी पी रेशियो को देखो तो 30 का पी मुझे अंडर वैल्यूड लगता है। तो एक अंडर वैल्यूड स्टॉक है जिसमें अपॉर्चुनिटी है, और जब अपॉर्चुनिटी होती है और जब अंडर वैल्यूएशन इसमें जो है ऐड हो जाता है तो ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी या बहुत बड़ा एक रिवॉर्ड आपको दे सकता है जब ये दोनों कंबाइन होते हैं तो। खैर, अगर इसके कुछ बिजनेस के बारे में बात करें कि कंपनी एक्चुअली करती क्या है, तो मैं काफ़ी डिटेल में नहीं जाऊंगा, बट मैं आपको ओवरव्यू एक बताता हूं कि कंपनी जो है बेसिक कंपनी का काम है system integration, electronic components and electronics का जो काम होता है, system integration and cable and wire harnessing, ये कंपनी का मेन काम है। जैसे कि cable and wire harnesses, electronic sub systems, high end system integration, PCB assembly जिसको हम PCBA कहते हैं, for defence and aerospace industry. तो इन सब में कंपनी में बेसिकली काम करती है। बाकी आपको और भी डिटेल में जानना है तो आप जा सकते हो, इसके पीपीटीज़ को रीड करो और एनुअल रिपोर्ट्स को रीड करो, आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अगर यहाँ पे सबसे पहले चलते हैं प्रॉफिट एंड लॉस में, और मैं मैंने यहाँ पे स्टैंड अलोन ओपन करा हुआ है। आपको लग रहा है मैंने स्टैंड अलोन क्यों ओपन करा हुआ है, कंसोलिडेटेड रिजल्ट तो देखना चाहिए, लेकिन मैं स्टैंड अलोन क्यों देख रहा हूँ, क्योंकि दोनों ही नंबर्स जो है सेम है। अगर आप मैच करोगे तो आपको दोनों ही नंबर सेम देखने मिलेगा। स्टैंड अलोन में हमें थोड़ा सा ज़्यादा नंबर देखने मिलता है, मतलब 2000, अगर आप कंसोलिडेटेड में जाओगे तो दो हज़ार इक्कीस से आपको जो है नंबर्स देखने मिलेंगे, जबकि स्टैंड अलोन में 2019 से। तो ये चीज़ एक फ़ायदा है, इसलिए मैं स्टैंड अलोन देख रहा हूँ, दैट्स इट. आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे अगर आप थोड़ा परसेंटेजेस के ऊपर चलोगे तो आपको देखने मिलेगा तीन साल का 41% सेल्स ग्रोथ है, जो कि बहुत ही अच्छा है एक्चुअली। और टीटीएम का जो है 14% है, डिक्रीज हुआ है ऑब्वियसली 41% कंटिन्यू रखना मुश्किल होता है, 14% इज़ डिसेंट। और अगर आप प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे तो प्रॉफिट ग्रोथ तीन साल का 94% है। और अगर आप टीटीएम का देखोगे तो यहाँ पे जो है 38% है टीटीएम का। तो यहाँ पे ऑब्वियसली प्रॉफिट्स भी थोड़े से, प्रॉफिट ग्रोथ भी थोड़ा सा कम हुआ है, क्योंकि 94%, 90%, 80% इस हिसाब से प्रॉफिट ग्रोथ करना काफ़ी मुश्किल होता है। तो टीटीएम में 38% है, तो ये भी बहुत अच्छा है। अगर आप ऐसा कंपेयर करोगे कि यार 94 था, 94 से 38 आ गया, तो ये तो अच्छी चीज़ नहीं है। तो आपको ये समझना होगा कि 5 करोड़ से 10 करोड़ का प्रॉफिट करना आसान होता है, बट यहीं पे अगर मैं बोल दूँ कि यहाँ पे 66 करोड़ से बढ़ करके 132 करोड़ पे डायरेक्ट जाए तो ये मुश्किल होता है। तो ये प्रॉफिट ग्रोथ भी आपको अच्छा लग रहा होगा। आगे आरओई के बारे में अगर बात करें तो आरओई भी हल्का सा श्रिंक हुआ है, 37% का आरओई था, अभी 21% के आसपास है। डिसेंट आरओई है, अच्छा आरओई है, 21% का आरओई। अगर बैलेंस शीट के ऊपर चलता है तो यहाँ पे रिजर्व्स हमें लगभग 573 करोड़ के आसपास दिख जाते हैं, विच इज़ अगेन अच्छा रिजर्व्स है। अगर यहाँ पे हम बोरिंग्स के ऊपर आते हैं तो लॉन्ग टर्म बोरिंग हमें बिल्कुल ही ज़ीरो देखने मिलता है, मतलब कोई भी लॉन्ग टर्म बोरिंग नहीं है। जो बोरिंग है वो शॉर्ट टर्म बोरिंग है, जो कि है five hundred sorry four hundred nine. तो 409 करोड़ का शॉर्ट टर्म बोरिंग है परफेक्टली, मतलब आप इसे कह सकते हो कि बोरिंग्स काफ़ी कम है। अगर आपको लग रहा है कि यार 409 करोड़ का बोरिंग अगर आप कंपेयर करोगे रिजर्व्स को देख करके तो थोड़े ज़्यादा ही लग रहे हैं, लेकिन वो क्योंकि शॉर्ट टर्म बोरिंग है और शॉर्ट टर्म बोरिंग बहुत ही आ, मतलब आ, कम रिस्कियर साइड पे होता है, आप समझ रहे हो। बाकी सी डब्ल्यू I P के ऊपर चले तो कुछ सी डब्ल्यू I P खास है नहीं। इन्वेस्टर्स के ऊपर चलता है तो यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग जो है 71% के आसपास, 71.72% के आसपास प्रमोटर होल्डिंग है। एफ I S का होल्डिंग बिल्कुल नहीं है, डी I S का होल्डिंग लगभग 8% है और पब्लिक का होल्डिंग जो है 20% है। और अगर आप इसमें रिटेल इन्वेस्टर देखोगे तो पूरे रिटेल इन्वेस्टर ही है 20%। तो यहाँ पे आ, बाकी सारे मुझे ठीक लगे। प्रमोटर का होल्डिंग काफ़ी अच्छा है, अराउंड 72 मैं इसे कह सकता हूँ प्रमोटर होल्डिंग को, अराउंड 72 प्रमोटर होल्डिंग है। एफ I S तो खैर है नहीं, इतने छोटे कंपनीज में काफ़ी कम आपको देखने मिलता है। और डी I S भी आपको कम ही देखने मिलते हैं, खासकर जब बात आती है 2000 3000 करोड़ की कंपनीज की, तो यहाँ पे आपको F I S D I S कम ही देखने मिलते हैं। लेकिन यहाँ पे जो है फिर भी फिर भी यहाँ पे 8% के डी I S मौजूद है, जो कि अच्छी बात है। तो ओवरऑल मुझे स्ट्रॉन्ग हैंड्स तो काफ़ी अच्छे लगे। अगर आप यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर का होल्डिंग जो कि 20% है, अगर आप ये पूछोगे कि ये कितना है कैसा है, मैं हमेशा कहता हूँ रिटेल इन्वेस्टर का होल्डिंग जितना कम उतनी अच्छी बात। 20% मुझे कम ही लगता है, स्लाइटली लोअर साइड पे ही है। तो ओवरऑल शेयर होल्डिंग पैटर्न मुझे काफ़ी अच्छा लगा।
अब चलते हैं इसके मेन अपॉर्चुनिटी पे। अब एक चीज़ अगर आपको ये डाउट हो रहा हो कभी कि यार आप डायरेक्ट अपॉर्चुनिटी पर ही क्यों नहीं चले जाते, आप डायरेक्ट टेक्निकल्स को पे ही क्यों बात नहीं करते, क्योंकि ये एक एजुकेशनल वीडियो है और ये बताना ज़रूरी है कि ये टेक्निकल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से और फंडामेंटल के पॉइंट ऑफ व्यू से ये कैसे जो है एक अपॉर्चुनिटी बनता है। और ऑब्वियसली अगर अपॉर्चुनिटी की बात करें तो अपॉर्चुनिटी सिर्फ और सिर्फ टेक्निकल व्यू से नहीं बनता है, इसके साथ फंडामेंटल व्यू से भी बनता है। आप पूछोगे कैसे, अब ये बताना थोड़ा ज़रूरी है। अब जो लोग वीडियो को विदाउट स्किप करके देख रहे हैं तो उन्हें ये इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा और ये बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से। अब देखो अपॉर्चुनिटी मतलब क्या, अपॉर्चुनिटी मतलब अच्छे गेन्स, अच्छे परसेंटेज अर्न करने का मौका। और ये मौका सिर्फ टेक्निकल्स नहीं, आपको फंडामेंटल देख करके भी आइडेंटिफाई करना होगा। अगर कोई कंपनी होती, मैं एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ, अगर कोई कंपनी होती जो अभी एक बहुत अच्छे सपोर्ट पे अवेलेबल होती, जस्ट यही इसी तरह के मान लो टेक्निकल्स होता, ठीक है, इसी तरह का टेक्निकल है same to same, but fundamentally अगर सेल्स ग्रोथ देखता, मैं देखता सेल्स ग्रोथ, तो वो एट परसेंट का मान लो सेल्स ग्रोथ होता या फाइव परसेंट का सेल्स ग्रोथ होता, या फिर अगर आप प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे तो प्रॉफिट ग्रोथ जो है बिल्कुल ना के बराबर दो तीन परसेंट का प्रॉफिट ग्रोथ होता, आरओई जो है वो लगभग पाँच परसेंट छः परसेंट का आरओई होता, तो क्या वो अपॉर्चुनिटी होता? वो अपॉर्चुनिटी नहीं होता। इसीलिए मैं हमेशा फंडामेंटल्स को डिस्कस करता हूँ। तो फंडामेंटल्स को आपको स्किप नहीं करना चाहिए। और लोग सोचते हैं यार सिर्फ और सिर्फ टेक्निकल्स ही अपॉर्चुनिटी होता है और टेक्निकल्स ही देखना चाहिए, ऐसा नहीं है। टेक्निकल्स तो काफ़ी कम देखना चाहिए, फंडामेंटल्स एंड बिजनेस मुझे लगता है ज़्यादा देखना चाहिए। खैर जो भी हो, बहुत बातें हो गई, आगे चलते हैं अपॉर्चुनिटी के ऊपर। अगर आप देखोगे यहाँ पे थोड़ा ये कंसोलिडेट कर रहा है, पहली चीज़ कंसोलिडेट कर रहा है तो कंसोलिडेट में रेजिस्टेंस सपोर्ट कौन सा है, तो यहाँ पे देखोगे तो एक रेजिस्टेंस तो ये है जो मैंने मार्क करा हुआ है, इसके ऊपर एक रेजिस्टेंस यहाँ पर है, तो ये तो थोड़ा दूर है तो मैंने अभी मार्क नहीं करा है। खैर एक रेजिस्टेंस इस जगह पे है, चलो मैं मार्क कर ही देता हूँ वीडियो के दौरान ही। तो पहला रेजिस्टेंस हो गया ये, ठीक है, जो ऑल टाइम हाई ही आप कह सकते हो एक तरह से। दूसरा रेजिस्टेंस हो गया ये, जहाँ पे ये अटक रहा है, देख सकते हो यहाँ पे जो है ये कंसोलिडेट भी कर रहा था। और उसके बाद एक सपोर्ट है जो कि है ये, आप देख सकते हो मल्टीपल टाइम यहाँ पे जो है सपोर्ट आया हुआ है इस जगह से, तो ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे जो है पहले कंसोलिडेट कर रहा था मार्केट में, आपको पता है कुछ नेगेटिव चीज़ें हुई, थोड़ा सिनेरियो जो है वॉलेटाइल हुआ, तो यहाँ पे निफ्टी भी काफ़ी गिरा था और स्टॉक्स भी काफ़ी गिरे, तो ये भी इसमें भी गिरावट आपको देखने मिली। और उसके बाद क्या वो वापस से इसने जो है यहीं से सपोर्ट लिया और यहाँ से सपोर्ट लेने के बाद ये वापस ऊपर गया एंड अब वापस ये नीचे आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे ये नीचे आने के बाद ये कहाँ पे आएगा, इस सपोर्ट पे आएगा। तो मैं जो है वीडियो को थोड़ा पहले बना रहा हूँ, अभी ये सपोर्ट पे आया नहीं है पूरी तरह से, धीरे धीरे गिरावट होते होते मुझे लगता है थोड़ा सा यहाँ पे फंसेगा, रुकेगा होते होते या इस सपोर्ट तक ये पहुंचेगा और पहुंचने के बाद एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी यहाँ पे हो सकती है, क्योंकि ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन चुका है, मल्टीपल टाइम टेस्ट हो चुका है। और अगर आप चार्ट को पीछे भी जा करके देखोगे तो कुछ खास आपको सपोर्ट आगे नहीं देखने मिलेगा। यहाँ पे जैसे इसकी लिस्टिंग हुई उसके बाद ये लगातार एक तरफा गिरता रहा, यहाँ पे इसने सपोर्ट बनाया, सपोर्ट लिया, ऊपर आया और उसके बाद जो है यहाँ पे जो है ये अपना कुछ सपोर्ट रेजिस्टेंस कुछ बना रहा है, तो उसके पहले आपको कुछ भी खास नहीं देखने मिलेगा। तो ये एक बात है, तो इसलिए ये स्ट्रांग बन जाता है। और इसके नीचे एक और चीज़ अगर आप देखोगे, इसके नीचे अभी एक बहुत इंपॉर्टेंट ब्लैक लाइन है और ये लाइन किस चीज़ का, ये है 200 डेज़ का मूविंग एवरेज। और मैं आपको हमेशा कहता हूँ 200 डेज़ का moving average as a support काम करता है, एज अ डायनेमिक सपोर्ट। और वो आपको कहीं ना कहीं दिख भी रहा होगा कि 200 डेज़ मूविंग एवरेज के पास से ही ये जो है ऊपर चला गया है और एक बाइंग आई है। खैर, तो ये था इसका अपॉर्चुनिटी। अब दो तीन आगे की बात कर लेते हैं। अगर यहाँ पे सपोर्ट आता है तो ऑब्वियसली ये ऊपर जाएगा। ऊपर जाने के बाद मैं आपको पहले ही बता दूं कि यहाँ पे हो सकता है थोड़ा सा आपको रेजिस्टेंस मिले। मान लो ये नीचे आया, यहाँ पे ऊपर गया, उसके बाद थोड़ा सा रेजिस्टेंस आपको देखने मिल सकता है। तो ये चीज़ मैंने आपको पहले ही बता दिया। और उसके बाद एक सवाल ये भी आता है कि अच्छा अगर ये ब्रेक डाउन हो गया तो क्या? तो देखो वैसे तो चांसेस काफ़ी कम है ब्रेकडाउन के, बट ब्रेकडाउन होगा तो मैं अगेन वीडियो फिर से बना दूंगा और अपडेट आपको दे दूंगा कि आगे किस तरह से मैं क्या प्लान कर रहा हूँ, क्या नहीं कर रहा हूँ, किस तरह से करना चाहिए। और आ, मैं पहले ही बता रहा हूँ किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन नहीं है, किसी भी तरह का कॉल टिप नहीं है, प्योरली एजुकेशनल पर्पस का ये वीडियो है। दूसरी बात, यहाँ पे जो वीडियो आएगा वो आपको तभी मिलेगा जब आप सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट करोगे। तो बाकी एंड करते हैं वीडियो को। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में। जय हिंद एंड thanks for watching.